करें दाक्ष्टूडूडूरियल्स वेलकम टू यू इन यूटूब चैनल क्ष्टूडूरियल्स वीडियो जो हमने आपको एक्सराइस 2.3 बताई थी आज हम चलते हैं चैटर दू के विशलेनिस एक्सराइस पर इसका पहला कुछन है जिसमा आपको दो फंक्षन एफ एक्स F is a function and G is not a function. दिख्टे को सम्हु के दिया हुआ, आपका Fx इपल त दिया X square when X less than greater than equal to 0 and less than equal to 3 and Fx equal to 3 when X is greater than equal to 3 but less than equal to 10. ऐसे Gx दिया हुआ X square when X is greater than equal to 0 and less than equal to 2 and 3X when X is greater than equal to 2 and less than equal to 10. यहाँ पर हमें यह पताना है किसमें से Fx आपको यह सो करना है कि Fx हमारा function है और Gx हमारा function नहीं है. तो आप देख रहे हैं, आप दिखिए, यहाँ सबसे important बात यह है कि Fx हमाँ आपका X square दिया हुआ है, तब यहाँ पर X की value 3 अथ्वा 3 से छोटी है, इसका मतलब 3 के equal value X की यहाँ इसके लिए valid है इसके लिए value X to 3 valid है, आप दर आजाएंगे तब भी इस Fx to 3X के लिए भी X value 3 valid है, इसका मतलब हमें यह पता करने करेंगे क्या हम वास्ताम में X to 3 रखने पर X square में उताओं और 3X रखने पर क्या same image आती है, अगर same image पराप्त होती है इसका मतलब क्या है हमारा यह function valid है कौन सा relation function होता है, जब एक जो pre image है, एक value पर एक ही image पराप्त होती है और एक value पर different image पराप्त होती है, तो फिर वो हमारा function नहीं होता है इसलिए हम यह पहले पता करते है, इसकी image यानि इसकी value क्या आगी, हम कहने सीधे सीधे बाती है, समझेए कि X की value इसे पर रखेगे, तो fx की value क्या आती है, एक ही value पर different function के साथ रखेगे एक बार fx पर उसलिए x square मिलेंगे, एक बार fx को 3x मिलेंगे तो दोनों में value और same आती है, तो हम कह सकते हैं, यह function define है, और function हो रहा रहा है, यह relation हो रहा है, इसके बार देखेंगे, आप देखिए, पहले हम लिया, fx इक्स इक्स पर टू, फस्ट पार्ट के लिए, fx पर टू, x square, एक एक्स पर टू, 3x, यह दो हम लिए, एक्स पर टू, 3x स्क्राइब, और दूसरा, fx इक्स पर टू, 3x में भी एक्स पर टू, 3x स्क्राइब, तो यह भी हमारा 9 आता है, आप यह देख रहे हैं, कि x की दोनों function में, आप x पर टू, 3 रखते हैं, दोनों function पूरी तरह से valid है, क्योंकि दोनों की value आती है, दोनों की value, same आती है, it means, f is defined at x equal to 3, यह दो, at x equal to 3 पर, जो relation f दिया हुआ है, वो हमारा, define हो रहा है, well defined हो रहा है, so f is a function, इसका मतलब क्या है, f function है, after that हम देखते हैं, gx के लिए, second one gx equal to x square and gx equal to 3x के लिए, आप देख जब gx equal to x square है, तो x की value greater than equal to 0 and less than equal to 2 है, और gx equal to 3x है, तो x की value हमारी greater than or equal to 2, but less than equal to 10 है, तो आप देख रहे हैं, equal to 2 दोनों के लिए आ रहा है, so we have taken at x equal to 2, at x equal to 2, from gx equal to x square से अगर g2 दिकालते हैं, तो 2 square difference 4 है, और from gx equal to 3x में g2 दिकालते हैं, और देख रहे हैं, यहां पर g2 हमारा 4 आठ वो यहां पर g2 वहमारा 6 आठ भारा, आप देख रहे is, एक ही number पर दो different image आ रहीं, यही एक number हम करते हैं पहले value 2 रखते हैं तो उसका फूरा आता है दूसरे value 2 रखते हैं तो 6 आता है तो ऐसा संभब नहीं है कि एक element की different image हो जाएं ऐसा संभब नहीं हो सकती है different element की एक image बन सकती है लेकिन एक element की different image नहीं हो सकती है So G is not defined at x equal to 2 जी नहारा एक दिखाल 2 पर 2 पर डिखान रही है, so G is not a function. After that, your next question number second, in which you have given Fx equal to x square, and have to find F 1.1 minus F1, इसकी वाल रहन रहनी है, आप 1, 1.1 minus 1, इसकी वाल रहन रहनी है, तो आप दिखेंगी, पहले हमने F1.1 fund किया, तो जहां X है, आप 1.1 रखेंगे, F1.1 equal to 1.1 का, whole square that is 1.21 हो गया, 1.1 का whole square करेंगे, 1.21 में लेगा, and F1 fund कर लेए, F1 equal to 1 square that is 1 हो गया, अब हमने इसकी वाल रहन करने है, F1.1 minus F1, upon 1.1 minus 1, F1.1 की value हमार कितनी ही, 1.21, और F1 की value कितनी ही, 1 है, इसके बाद ये तो 1.1 ही ऐसे लिखा हुआ है, आए करते हैं, 1.1 में से 1 minus करेंगे, तो 0.2 बचेंगा, और 1.1 में से 1 minus करेंगे, तो 0.1 बचेंगा, अब हम 1.0.21 को 0.1 से दिवार करते हैं, तो 2.1 आता है, आप्टर देट, इसके साथ ये value होगी, इसके बाद देखिए, इसके आपको कुछतर नमर 3, कुछतर नमर 3 में, फाइंड दोमेन और फंक्सन, Fx, ये कोई फंक्सन दिया हुए, आपको इसके दोमेन फाइंड करना है, Fx, 1 to x2, 2 x plus 1, और x2 मानस 8 x, प्लस 12, तो पहले हम क्या करते हैं, ये आप देखेंगे, x plus 1 का whole square है, और इसके अगर factor करेंगे, इस और एकस मानास 6े के लिए भी महाना इसे पहल भारण यहां पर पान एच्था, इसके लिए इन ओंख यहांष होगा लिए यह हमारा पाथ। इसके लिए इन फैडम रही हैं, इसके लिए इसकर लोगा देखन फोर नहीं होगा, क्योंके तो भी दिफान ही होगा और एक्स एप्ट टू और शिक्स सभी रियल वैलू के लिए डिफान होगा सभी के लिए योदो सभी होगे बट एक्स पमल कोड़ इसका नहीं हो स्कता है इसके पाद पोार क्या व Crils इंतोा में श्क्रीट अपर कर देक्सथ्या लुबिल्च नमीच मार्षंच धॉल अब देखते हैं यह अंडर रूट है आप इसका रूट ले रहें तो आप जाकते हैं नेगेटिव नमर का इसका रूट नहीं देशकते हैं तो फिर यह डिफाइं नहीं होगा अगर इसके लिफान नहीं है तो इसके लिफान के लिफान नहीं तो 한ट होगा लेजन बन के लिफान होगा और की जिफाली यह इसक की वैलू है वह क्ल són की वेलू है यह यह दो, उसका इसका फंक्शन ब्राइन का डोमैन इसके बाद देखते हैं कि फ्रहेंगे हैं तो लेटेक्ष को हम भाई मा nacional Lions यह उत्र ओने स्धाह्ण बढम एक्स को बेटल से अधर ठाल यह जिल ने पर पहल के लिए यह करे यह इसके चलिव तो यह बन पे इसका उतलए जो य की वालु है वो जिरो से स्टार्ट होगी that is range of the F equal to y such that y comes to r and y is greater than or equal to greater than or equal to 0 यानल जीरो खुखा जिरो से बड़ी होगी और रहिंज वोजर रहिए था धे यहाँ इаш फिल्ट लु की से तुटोरियलस प्रेसंस के लुटहाँ आनर्म gateون अबीकोरिए 489 45 25 37 अब्रोकर देन फ्रूप्त लुट receptor के यह आई दिल्यकोर के यह कि मेल है क्ह nearby object x equal to modulus x minus 1 देखिए आपको यह function दिया हुआ f x equal to modulus x minus 1 हम दो solution लिया है जैसा कि आप जानते है f is defined for all real value of x यानि जो function है हमारा वो प्रत्यक x की प्रत्यक real value के लिए define होगा so domain of f हमारा जब यह प्रत्यक value के लिए define real value के लिए तो domain भी हमारा definitely real ही हो जाएगा so domain of f x and that x belongs to real number that's one real यानि पूरा जो domain होगा वो इस function का domain जो होगा वो क्या होगा real number हो यानि set of real number के सब्सक्राइब लिए जो function है उसको में y मान लिया अब आप y equal to modulus x minus 1 आप देख रहे हैं जो y की value है आप x की जाए real value कोई भी आप रखेंगे negative रखेंगे या positive रखेंगे अगर आप negative रखते है तो भी positive आएगा और positive रखते है दो भी positive आएगा जीरो रखेंगे तो जीरो आएगा इस तरीके से जो y की value आएगी वो 0 से लेकर positive सारे positive नमर आएगे it means 0 is non-negative integers हमारा जो non-negative value होंगे non-negative real number आप कर सकते हैं जो y is the non-negative real number so for all x sub x के लिए y is greater than or equal to 0 so range of the function f that is y such that y is belongs to r and y is greater than equal to 0 that's one 0 r positive बीखे सकते हैं इसको इसके बाद देखिए question number 6 में आपका 6 में ये दे रहे हैं f x equal to x, x square 1 plus x square x, x square upon 1 plus x square such that x is belongs to r b के function from r into r determine the range of f and इसकी हमें range find तर नहीं है तो आपको इस function दिया हुआ है range हमारा second जो order pair होता है जो second जो order pair में second element होता है आपको डिसाइड दाना था range का होती है तो हमने एजू किया let f x equal to y equal to this one second one अब आप देखें या x की कोई भी different value रखें सब्सक्राइब आप देखना है यहां पर जो डिनोमिनेटर आ रहा है तो इससे 0 से बड़ा आए वन ए ठीक है वेन एकस पर दुबा रखते हैं तो मन स्क्राइब रखें रपन एकस के बाद देखना पर नपुरू आपको all the तो proper fraction होती है और proper fraction lay between 0 to 1 0 और बनके बीच में होती है greater than 0 and 1 less than 1 so range of f y such that y belongs to r and y belongs to 0,1 यह open interval में लिखा हुआ 0 to 1 इसके बाद देखिए आपका question नमा 7 है है, तो यह simple question है, इसमें फंक्शन f and g are to are, we define respectively fx equal to x plus 1 and gx equal to 2x minus 3, find f plus g, f minus g, f of 1 g, so f plus g means add कर देंगे दो लोगो, x plus 1 plus 2x minus 3, 2x or x 3x, that is 1 minus 3, that is minus 2, so this f plus g equal to f 3x minus 2, f minus g find करेंगे, तो f वाले function में से g वाले function मानस करतेंगे, मानस करतेंगे, तो x plus 1 minus 2x हो जाएगा, plus 3 हो जाएगा, तो 3 plus 1 4 हो गया, मानस के 2x plus x minus x हो गया, तो इसदा f minus c, f upon g find करेंगे, तो x plus 1 upon 2x minus 3, यह हमारा तभी 0 नहीं हो सकता, तक यह 0 के लिए दिफान नहीं होगा, जिन चात्रों आपता हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, आप चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एवाब सेयर करें, करेंगे?